Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे और बहुत अच्छा कर भी रहे होंगे। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस करेंगे, Prediction करेंगे 16 अगस्त के लिए, फ्राइडे के लिए किस तरीके की मार्केट में मूवमेंट हो सकती है, हमें किस प्लान के साथ मार्केट में रहना चाहिए। कल 15 अगस्त है तो मार्केट बंद रहने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल कल इंडिपेंडेंस डे है, तो आप सभी लोगों को happy Independence Day in advance. अब बात करते हैं मार्केट की। सबसे पहले देखते हैं आज के ट्रेडिंग सेशन में एज एक्सपेक्टेड मार्केट में एक्सपायरी थी तो मार्केट में कुछ भी नहीं हुआ। हल्का सा निफ्टी में गैप अप ओपन हुआ, फिर नीचे आया, लेकिन कहीं ना कहीं 24,100 एक इंपॉर्टेंट लेवल थी मार्केट की, जो मार्केट कहीं ना कहीं ब्रेक नहीं कर पाया और एग्जैक्टली यहाँ से सपोर्ट लेते हुए मार्केट ऊपर की तरफ गया। तो यहाँ पे काफी लोग निगेटिव हो सकते हैं इस पर्टिकुलर लेवल के आसपास कि निगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, तो जनरली लोग एंट्री कर लेते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं मैंने आप लोगों को यहाँ पे क्लियर कट बताया था कि ये जो लेवल है इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ पे निफ्टी बेरिश नहीं है। अगर आप हमारे TELEGRAM CHANNEL पे जाते हो तो आपको क्लियर कट यहाँ पे दिख जाएगा कि पहली बात तो फ्लैट पॉजिटिव ओपनिंग हुई, ये प्लस पॉइंट हुआ। सेकंड पॉइंट, निफ्टी जो थी वो पिवोट पे थी, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट लेवल पे है। उसके बाद में फ्लैट पॉजिटिव ओपनिंग हुई। ये दोनों पॉइंट्स ऐसे इस तरीके से थे कि हम लोगों को बेरिश डायरेक्टली मार्केट में नहीं जाना है। अगर एनालिसिस का वीडियो आपने कल देखा होगा तो हम लोगों ने बात की थी एक पर्टिकुलर लेवल ब्रेकडाउन होने के बाद हम लोग बेरिश हो सकते हैं, मार्केट में बहुत बड़ी मूवमेंट आ सकती है, लेकिन आज के डेट में नहीं हुआ। तो ये जो चार्ट है ये भी हम लोगों ने यहाँ पे अपलोड किए थे। अब यहाँ पे आप क्लियर कट मैसेज देख सकते हो, 9:48 को सुबह मैसेज था कि Nifty is not bearish here. आप क्लियर कट देख सकते हो कि कोई परफेक्ट ट्रेड नहीं है, साइडवेज है, तो यहाँ पे हम लोग कोई ट्रेड ना करें तो ही ज़्यादा बेटर आइडिया हो सकती है। अब यहाँ पे मैं आपको और एक पॉइंट बताना चाहता हूँ। पिछले 2 दिन का 3 दिन का एनालिसिस वीडियो आपने देखा होगा तो मैंने आपको एक प्राइस एक्शन कॉन्सेप्ट बताया था। यहाँ पे आप इस पर्टिकुलर कैंडल को देखोगे तो एग्जैक्टली ये बुलिश कैंडल है, हैमर कैंडल बन चुकी है, ठीक है, भले ही रेड कलर की हो लेकिन सेंटिमेंट्स इसके पॉजिटिव है। एग्जैक्टली उसकी जो सेकंड कैंडल है वो आप देखो, वो कंप्लीटली इन्वर्टेड हैमर कैंडल है। तो हम लोगों को क्या करना था, इसका हाई मार्क करना था और इसका लो मार्क करना था। उसके बाद जो फर्स्ट कैंडल या सेकंड कैंडल है, ये दो कैंडल में से कोई भी एक कैंडल ने एक तो हाई को ब्रेक करना चाहिए या लो को ब्रेक करना चाहिए, मार्केट होल्ड उसी डायरेक्शन में रहता है। लेकिन आप देखो first, second, third and fourth, even fifth, six, seventh, ये कोई भी कैंडल कभी भी इस हाई या लो तक नहीं गई। ये क्लियर कट इंडिकेशन है कि मार्केट में कुछ नहीं होने वाला। तो जो भी ऑप्शन बायर्स है ऐसे समय पे सोच समझ के ही ट्रेड करना चाहिए, अदरवाइज एक्सपायरी के दिन दोनों साइड में कहीं ना कहीं डिके बहुत ज्यादा होता है। कंप्लीट सेलर देना, कुछ भी नहीं हुआ मार्केट में, not only in the Nifty, bank Nifty भी सेम तरीके का रहा। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने बता रहे थे कि यहाँ पे हम लोग बेरिश नहीं हो सकते, वेट करना चाहिए। तो आप यहाँ पे क्लियर कट देख सकते हो, इस जगह से निफ्टी ऊपर के तरफ ही गया हुआ है होल डे। उसके बाद हल्का सा बेरिश हुआ, लेकिन क्लोजिंग जो है वो कहीं ना कहीं साइडवेज हुई। जो पहला दिन था उसी के आसपास क्लोजिंग है, तो मार्केट के सेंटिमेंट में कोई फर्क नहीं पड़ा, कंप्लीट सेलर डे रहा। अभी हम लोग निफ्टी को डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख रहे हैं।
अब देखते हैं।
अगर हम लोग सारे लेवल्स यहाँ पे लगा लेते हैं तो आपको क्लियर कट दिखेगा।
आज के ट्रेडिंग सेशन में कहीं ना कहीं बहुत छोटी कैंडल बनी। अब मार्केट को बेरिश मोमेंटम कैरी फॉरवर्ड करना है तो कहीं ना कहीं साइडवेज ओपन होके इस पर्टिकुलर लो को ब्रेक डाउन करना पड़ेगा, तभी जाके मार्केट में सेलर्स यहाँ पे आ सकते हैं। एंड then again 24,000 and 23,954 एक इंपॉर्टेंट लेवल हो ही जाएगी जहाँ तक मार्केट जा सकता है। अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो 24,200 आज का डे है, इसके ऊपर 20 पॉइंट्स ऐड करना है। अगर आप मेरे वीडियोस कंटिन्यू देखते हो तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होगा। तो 24,220 जो नंबर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो थोड़े से मार्केट में हम लोगों को बुलिश सेंटीमेंट दिख सकता है, तब तक यहाँ पे मार्केट बुलिश नहीं हो सकता है। एट द सेम टाइम अगर आप ये जितनी भी कैंडल देखते हो ना तो मार्केट एक टाइट रेंज में फंसा हुआ है 24,400 एंड 24,000। तो कहीं ना कहीं ऊपर में आप जितनी भी कैंडल देखोगे ना, हर कैंडल में सेलिंग प्रेशर आपको यहाँ पे जरूर दिखाई दे रहा होगा। तो कहीं ना कहीं मार्केट में सेलिंग प्रेशर है, तो यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि साइडवेज ओपन होकर निगेटिव अगर हम एंट्री मिलती है तो ज़्यादा अच्छा होगा। बुलिश एंट्री मिलती है तो थोड़ी सी क्वांटिटी मैं अभी भी बता रहा हूँ कम रखना है, क्योंकि ऊपर काफ़ी रेजिस्टेंस हम लोगों को मिलने वाले हैं। ये हो गया निफ्टी का। अगर सिमिलरली हम लोग बैंक निफ्टी का चार्ट देखते हैं, मैं आपको इंट्राडे के लेवल्स भी बताऊंगा कि जहां पे एग्जैक्ट एंट्री कहां पे हो सकती है, कौन से पिन पॉइंट पे हो सकती है। ठीक है, बैंक निफ्टी को हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, कल आपने वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा। एट द सेम टाइम ये जो ट्रेंड लाइन है काफी पीछे से आई हुई है, तो इस ट्रेंड लाइन के आसपास देखो फिर से bank Nifty gap up open हुआ और जो लो है वो एग्जैक्टली हमारे लेवल के आसपास लगा। तो जिसके बारे में मैं बात कर रहा था कि 49,656 या 655 को नीचे ब्रेकडाउन करता है तो हमें एक बेरिश एंट्री मिलेगी, लेकिन मार्केट में कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर पॉइंट पे लो को ब्रेक किया ही नहीं और एग्जैक्टली इसी पॉइंट पे सपोर्ट लेते हुए हल्का सा ऊपर की तरफ चला गया। चलो निगेटिव कैंडल यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट हम लोग ऐसे पॉइंट पे बैठे हुए हैं कि यहाँ से हम लोग ना बुलिश बन सकते हैं ना बेरिश बन सकते हैं, जब तक कोई लेवल ब्रेक नहीं होगी हम लोग एंट्री नहीं कर सकते। अब हम लोग इंट्राडे के लेवल्स भी देखेंगे और यहाँ पे जो न्यूज आई हुई है उसको भी देखेंगे कि किस तरीके से मार्केट को वो इम्पैक्ट कर सकती है। उसके पहले आपके लिए एक अपडेट है, अगर आपने हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया होगा तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगी। अगर आपको डे ट्रेडिंग करनी है ऑप्शंस में इंडेक्स के, या फिर आपको स्टॉक ट्रेडिंग करनी है और एक पर्टिकुलर सिस्टमेटिक ट्रेडिंग प्लान आपको चाहिए, कहाँ पे एंट्री होनी चाहिए, किस तरीके से एग्जिट होने चाहिए, किस तरीके से वेट करना है, रूल्स रेगुलेशन क्या होने चाहिए, तो आप हमारा TM combo option program enrol कर सकते हो। यहाँ पे इंडिपेंडेंस ऑफर शुरू है तो आपको एक कूपन मिलेगा, वो डिस्काउंट कूपन आप लगा सकते हो। यहाँ से बहुत भारी भक्कम डिस्काउंट आपको मिलेगा and you can take the advantage of this particular thing. At the same time आपको इसके साथ थ्री मंथ का जो टीएम लेवल्स का सब्सक्रिप्शन है वो फ्री में मिलने वाला है, तो वो भी आप यूटिलाइज कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अभी हम लोग देखते हैं डेटा को और क्या पर्टिकुलर न्यूज मार्केट में है।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि
जो टोटल बुलिश पोजीशन बनी हुई है वो है 7.4 करोड़ एंड टोटल बेरिश पोजीशन है अराउंड साढ़े छः करोड़। कहीं ना कहीं जो पोजीशन को देखेंगे डेटा के हिसाब से तो थोड़ा सा बुलिश पोजीशन और बेरिश पोजीशन ऑलमोस्ट लगभग सेम है और निफ्टी जो है वो टाइट रेंज में बैठा हुआ है 24,000 टू 24,400। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डेटा आया हुआ है, that is WPI inflation, जो लास्ट टाइम कहीं ना कहीं 3.36% था जून में, आज के डेट में वो डेटा आया हुआ है जो था 2.04। ये जो डेटा है 2.04 आया है, इसको हमें कंपेयर करना है कि एक्सपेक्टेड क्या था, ठीक है। अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड था 2.36 समथिंग या 2.4 के आसपास, राइट। अब इससे ये डेटा कम आया हुआ है इन्फ्लेशन का, तो उससे कहीं ना कहीं हम लोगों को एक पॉजिटिव वाइब मार्केट में दिख सकती है। तो यहाँ से अगर पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट लेवल पे निफ्टी या बैंक निफ्टी दिखता है और सपोर्ट लेते हुए दिखता है, तो कहीं ना कहीं डेटा भी हम लोगों को उस तरीके से यहाँ पे इंडिकेशन दे रहा है, तो हम लोग यहाँ पे पॉजिटिव एंट्री भी ले सकते हैं मार्केट में। लेकिन किस तरीके से लेनी चाहिए वो मैं आप लोगों को इंट्राडे चार्ट पे एक्सप्लेन कर। अभी हम लोग 15 मिनट का टाइम फ्रेम पे निफ्टी देख रहे हैं। अब यहाँ पे एग्जैक्टली देखो 24,114 एंड 24,100, ठीक है। ये एक राउंड नंबर है और काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर निफ्टी इसके नीचे चला जाता है, ठीक है, अब देखो यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग हो सकती है, पहला कॉन्सेप्ट पकड़ते हैं, फ्लैट ओपनिंग होती है और मार्केट नीचे आता है, तो ये जो पर्टिकुलर लेवल है ये हमारे पास कहीं ना कहीं माइनर सपोर्ट का काम कर सकती है। अगर इस तरीके से फ्लैट ओपनिंग होके मार्केट यहाँ से पॉजिटिव बनता है तो आपको यहाँ पे देखनी चाहिए कि हायर लोज बन रहे हैं या नहीं। यहाँ पे पहला कंफर्मेशन आपको मिलेगा हायर लोज से, सेकंड कंफर्मेशन आपको लेना है ओआई डेटा से, ठीक है। अगर आपको ये सारी चीजें नहीं करनी है तो आप सीधा हमारा कॉम्बो प्रोग्राम यूज कर सकते हो, वहां से इंडिकेशन आपको मिल जाएगा, या फिर आप ओआई डेटा से कंफर्मेशन कर, कर सकते हो। क्या यहाँ पे पुट सेलिंग बढ़ रही है, इस पर्टिकुलर strike price पे पुट सेलिंग अगर बढ़ रही है और कॉल सेलिंग यहाँ पे कम हो रही है, तो आप समझ जाना कि यहाँ मार्केट बुलिश बनने वाला है, ठीक है। पहला टारगेट जो होगा आपका 24,170 और 180 के आसपास रहेगा। एट द सेम टाइम अगर फ्लैट ओपनिंग होके ऊपर चला जाता है तो हमें कहीं ना कहीं वेट करना चाहिए। 182 के ऊपर अगर हम लोग देखते हैं तो इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे 24,200 के आसपास मार्केट का एक रेजिस्टेंस बन चुका है, जो आज का डे हाई है। उसके बाद सेकंड टाइम मार्केट ने यहाँ अटेम्प्ट करने की कोशिश की लेकिन फेल हो गया। तो ये 180 के ऊपर निकलेगा तो आपको बड़ी रेंज नहीं मिलेगी, ये 20 पॉइंट का ही डिस्टेंस रहेगा। इवन ये 24,200 के ऊपर जाते हो तो 24,220 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आ रहा है। तो हमें जब भी एंट्री करनी होगी ऊपर के डायरेक्शन में, तो फ्लैट ओपन होके यहाँ चला गया तो इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे हमें देखना है कि रिस्क रिवॉर्ड क्या बन रहा है। अगर आपकी रिस्क कम हो और रिवॉर्ड काफी बड़ा आ रहा है तो अलग बात है, अदरवाइज ये बीच वाले जो रेजिस्टेंस है इसको भी हम लोगों को ध्यान में रखना है। और ट्रेड करते हो तो कहीं ना कहीं आपका जो भी स्टॉप लॉस होगा उसको थोड़ा सा ट्रेल कर, जरूर कर लेना, क्योंकि वो वहाँ जो रिस्क होगी उसको हमें कम करना है।
अगर मार्केट यहाँ गैप अप ओपन होता है या फ्लैट ओपन होकर बहुत बड़ी कैंडल इस तरीके से बना देता है और कहीं ना कहीं निफ्टी जो है 24,220 और 241 एक इंपॉर्टेंट हमारा टीएम लेवल का रेजिस्टेंस आ रहा है। जब तक निफ्टी 241 के ऊपर ट्रेड नहीं करता है, 241 को ब्रेकआउट नहीं करता है, तक हम लोग यहाँ पे कंप्लीट मार्केट में बुलिश नहीं बनने वाले। तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर जो एरिया रहेगा इस यहाँ से यहाँ तक 182, 220 या 240 एक छोटे टारगेट के लिए हम लोग ट्रेड करेंगे, लेकिन ये रेजिस्टेंस है तो मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस लेने की जरूर कोशिश करेगा। अगर गैप अप होता है तो 240 के ऊपर ही हम लोग पोजीशन बनाएंगे, तब तक कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे। बेरिश साइड में थोड़ा सा एक्सपेक्टेड है कि 24,100 के नीचे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी बड़े टारगेट नहीं रहेंगे। 24,055 और 24,075 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन के आ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ हल्का सा प्रॉफिट हम लोगों को मिल सकता है। तो जिस तरीके से ओपनिंग होती है ना, उसके बाद क्या मार्केट रिएक्ट करता है वो हमें देखना चाहिए। अदरवाइज यहाँ ओपन हुआ और एक रेड कैंडल इस तरीके से बन चुकी, बड़ी वाली रेड कैंडल बन जाती है, तो फिर यहाँ हमारे पास कुछ नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट है और ऊपर में यहाँ कहीं हम लोगों को एंट्री नहीं मिलेगी। और मान के चलो कि मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ सीधा गैप डाउन ओपन करता है, यहाँ से यहाँ तक सपोर्ट पे 24,055 या 75, तो यहाँ से पॉजिटिव बनता है तो हम लोग एक बुलिश एंट्री ले सकते हैं। कंफर्मेशन आपको लेना है प्राइस एक्शन से प्लस ओआई डेटा से। अगर इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेकडाउन कर देता है निफ्टी 24,050 के नीचे, तो फिर आप कंप्लीट मार्केट में बेरिश हो सकते हो। याद रखो वोलेटिलिटी हो सकती है क्योंकि फ्राइडे है, प्रीमियम भी काफी अच्छे खासे रहेंगे, तो वोलेटिलिटी जरूर हम लोगों को देखने को मिलेगी, बट इसके नीचे बेरिश जाना ही ज्यादा एडवांटेजेस हो सकता है। तो कहीं ना कहीं मैंने निफ्टी के सारे लेवल्स आपको बता दिए, किस तरीके से ट्रेड प्लान हो सकता है, वो सारी चीजें डिस्कस कर ली। अब हम लोग देखते हैं बैंक निफ्टी को। फ्रेंड्स, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया होगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर कर लो। चैनल को सब्सक्राइब भी करना और वहाँ पे बेल बटन भी ज़रूर प्रेस करना है। हम लोग रोज एनालिसिस का वीडियो बनाते हैं और आपको इसी तरीके से लर्निंग कंटेंट देने की कोशिश करते हैं। बैंक निफ्टी में यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल आएगी, ठीक है, तो यहाँ पे कहीं ओपन होता है तो कोई ट्रेड मत कीजिएगा। यहाँ से अगर पॉजिटिविटी दिखती है तो फिर हमें पर्टिकुलर ऊपर में जो रेजिस्टेंस आएगा 49,910 एंड 49,880 के आसपास, ठीक है। अगर इस लेवल को मान के चलो कि फ्लैट ओपनिंग होती है, फ्लैट पॉजिटिव, और इस लेवल को ब्रेकआउट कर देता है तो 49,910 के ऊपर बैंक निफ्टी निकलता है तो 50,035 के आसपास हमारे पास एक लेवल रहेगी। At the same time 50,035 and 50,097, तो ये जो इंपॉर्टेंट लेवल है ये एक रेजिस्टेंस का एरिया रहेगा। तो यहाँ से हम लोग टारगेट को प्लान कर सकते हैं इस जगह से।
यहाँ से यहाँ तक। अगर बैंक निफ्टी नीचे की तरफ ब्रेकडाउन कर देती है तो जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट आ रहे हैं बैंक निफ्टी के वो आ रहे हैं 49,516 एंड 577। एक काफी इंपॉर्टेंट एरिया रहेगा मार्केट का जो सपोर्ट बन के काम करेगा। जब तक बैंक निफ्टी इसके नीचे नहीं जाता 49,516 का, तब तक हमें बहुत बड़ी बेरिश मूवमेंट नहीं मिलेगी। प्रोवाइडेड कि यहाँ फ्लैट ओपनिंग होके अगर आपको निगेटिव ट्रेड मिलता है तो हम लोग एक एंट्री यहाँ पे ले सकते हैं, ये हमारा टारगेट रहेगा। एसएल आपका छोटा होना चाहिए। सो होपफुली निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों को ही हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस कर लिया। वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो चुका होगा लेकिन सारी चीजें एक्सप्लेन करनी है तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है। सो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।